हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Manasa, आप सभी का मेरे चैनल में हृदयपूर्वक स्वागत है। तो यहाँ पे शुरू हुई है मेरी आज की सुबह की दिनचर्या। तो यहाँ पे पहले मैंने दूध चढ़ाया है और बाजू में चाय भी रख दी है। तो आज हमने बनाया है नाश्ते में उपमा। आज मैंने उपमा की रेसिपी शेयर नहीं किया है क्योंकि मेरे पिछले व्लॉग में उपमा की रेसिपी है, चाहे तो आप देख सकते हो। तो उपमा हमारे घर में बनता ही है क्योंकि कुछ ना कुछ अगर नाश्ते में ना हो तो उपमा ही जल्दी बनाने के लिए होता है। तो मैंने उपमा बना लिया। तो मेरे बेटे के लिए चाय और ये क्या बोलते हैं, हम तो रस्क बोलते हैं, वो वो चाहिए था। वो खाने के बाद यहाँ पे ये पढ़ने के लिए बैठ गया। तो यहाँ पे ये पढ़ रहा है टेबल्स, तो बीच बीच में भूल जाता है। तो कभी-कभी हम ऐसे रिवीजन करवाते रहते हैं तो बच्चों को भी याद रहता है। तो मैंने रोज़ इसे ऐसे ही पढ़ने के लिए बोला था, जब तक दीदी नहीं लौटेगी स्कूल से तब तक आप भी बैठ के पढ़ो करके मैंने बोला है। और यहाँ पे मेरे बेटे की पढ़ाई भी चल रही है और मेरा काम भी हो रहा है। तो आज मैं दोपहर के खाने में बनाने वाली हूँ भिंडी का फ्राई, इसीलिए मैंने भिंडी को पहले अच्छे से पानी के साथ धो लिया है। फिर एक सूखे कपड़े में मैं अच्छे से पोंछ रही हूँ, क्योंकि भिंडी का फ्राई बनाने के लिए थोड़ा सा भी पानी का आ, क्या बोलते हैं, नम नम भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सूखा होना चाहिए, इसीलिए मैंने ऐसे पोंछ के रखा है। तो यहाँ पे मेरा बेटा जो है वो बता रहा है। तो आज अभी बैठे बैठे दो टेबल्स उसने सीख लिया है। मैं तो मैथ्स में बहुत ज़्यादा वीक थी और ऐसा कहा जाता था कि जो भिंडी ज़्यादा खाता है उसे मैथ्स ज़्यादा आता है। तो मुझे बचपन में ना भिंडी बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। तो मैं अपने माँ से कहती थी कि भिंडी की सब्ज़ी ऐसे बनाओ कि मुझे खाने की इच्छा खाने की इच्छा हो। तो ऐसे मैंने भिंडी खाना शुरू किया है। मतलब आगे चलते भिंडी का आदत तो हो गया, लेकिन मैथ्स तो आया नहीं, क्योंकि अभी भी मुझे मैथ्स से बहुत डर लगता है। लेकिन मेरा बेटा जो है वो मैथ्स में ठीक ही है और वो भिंडी भी बहुत ही ज़्यादा खाता है। पता नहीं इसके बीच में कौन सा वो रीज़न है। तो अभी बनाते हैं हम भिंडी का फ्राई। इसके लिए पहले हम तेल में ना भिंडी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मैंने जितना तेल डाला है उसी में भिंडी का फ्राई भी हो जाएगा और हमारा सब्जी भी बन जाएगी। तो पहले हम इन्हें ना अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो भिंडी को तेलुगु में बेंडकाया कहते हैं।
तो हिंदी में भिंडी और तेलुगु में बेंडकाया, तो नाम तो मिलते जुलते ही होते हैं। ऐसे बहुत सारे नाम हैं जो हिंदी में और तेलुगु में मिलते ही रहते हैं, तो उनके नाम हम आगे जानते ही रहेंगे। तो यहाँ पे भिंडी जो है ऐसा फ्राई होने के बाद हम इसे निकाल देंगे। और यहाँ पे मैं मूंगफली को फ्राई कर रही हूँ। तो मूंगफली को पहले ही फ्राई करना था, लेकिन मैंने भिंडी के बाद ये फ्राई कर रही हूँ। पल्ली अच्छे से फ्राई होने के बाद हम इसे निकाल के बाजू में रख देंगे। और उसी तेल में मैंने डाला है శనగపప్పు, మినప్పప్పు, జీలకర్ర, आवालू। तो इनके नाम मैंने पहले ही बताया था, तो फिर से एक बार बताऊंगी। శనగపప్పు चने का दाल, मिनपप्पू उड़द दाल, जीलकर्रा जीरा और आवालू मतलब राई। दाल पूरे अच्छे से चटकने के बाद मैंने इसमें डाला है तीन हरी मिर्च और एक <clears throat> medium size प्याज डाला है। फिर उसी में मैंने चार पांच लहसुन की कलियां भी कूट के डाला है। सभी अच्छे से फ्राई होने के बाद मैंने डाला है इसमें फ्राई किया हुआ भिंडी। सभी को अच्छे से हम मिलाएंगे। फिर बाद में मैंने डाला है इसमें हल्दी। हल्दी को भी हम अच्छे से मिक्स करने के बाद आ, मैंने डाला है लाल मिर्च। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच लाल मिर्च लिया है। मैंने आ, हरी मिर्च जो है वो बहुत ही कम डाला है, इसीलिए लाल मिर्च ज़्यादा ही लिया है। लाल मिर्च डालने के बाद फिर से हम अच्छे से मिलाने के बाद इसमें डालेंगे नमक। इसके साथ ही मैंने डाला है इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डालने के बाद फिर हम लास्ट में इसमें डालेंगे फ्राई किया हुआ पल्ली। फिर हम लास्ट में जब हम गैस स्टोव ऑफ करने से पहले हम इसमें डालेंगे हरी धनिया। इसमें हम कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं। कड़ी पत्ता डालने से और भी इसका जो खुशबू है वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन मेरे पास कड़ी पत्ता नहीं था, इसीलिए मैंने नहीं डाला है। तो इस तरह से वेरी सिंपल और इजी हमारा bhindi fry जो है वो बनकर तैयार है। इसके साथ मैं यहाँ पे बनाने वाली हूँ तुअर का दाल। तुअर का दाल मतलब हम तेलुगु में कंदी पप्पू कहते हैं। तो कंदी पप्पू को मैंने आधे घंटे पहले ही भिगो कर रखा है और इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े टमाटर, हल्दी और लाल मिर्च का पाउडर, प्याज और थोड़ा सा तेल डाल के हम इसे रख देंगे। तो इसे हम तेलुगु में टमाटर पप्पू कहते हैं। टमाटर डाल के बनाते हैं तो इसीलिए इसे हम टमाटर पप्पू कहते हैं। क्या आप भी ऐसे टमाटर पप्पू बनाते हो क्या? मुझे कमेंट में बताइएगा। तो हमारे घर में ऐसे टमाटर पप्पू और नॉर्मल सपड़े पप्पू कहते हैं, वो पप्पू बनाते हैं और मुद्दा पप्पू चारू वो भी हम बनाते हैं। इस तरह के पप्पू के हम बहुत सारे रेसिपीज़ बना लेते हैं।
तो यहाँ पे मैं पप्पू को चढ़ा रही हूँ और बाजू में थोड़ा सा इमली लिया है, इसे भिगो कर रख दिया है। जब तक दाल गल जाए तब तक मैं यहाँ पे हमारे पुरानी एक मटका था, इसे मैं धो लूँगी और इसमें पानी भर के रखने वाली हूँ। तो इसे मैं कहाँ रखूँ यही सोच रही थी कि बाहर रखूँ या अंदर रखूँ। तो ये पुराना है तो देखेंगे फिर इसमें पानी ठंडा होता कि नहीं। तो फ्रिज का पानी मैं पीती हूँ लेकिन उतना अच्छा नहीं लगता है जितना मैं मटके वाला पानी पी लूँ। फ़िलहाल उसे मैं बाजू में रख देती हूँ और यहाँ पे मैं कपड़े सुखाने वाली हूँ। तो रोज़ कपड़े मैं सुबह ही डाल देती हूँ नहाने से पहले और बाद में इसे सुखाती हूँ। यहाँ पे आपको ये चारपाई नज़र आ रही है ना, तो इसे हम कभी-कभी अंदर डालते हैं और कभी बिजली अगर चली जाती है तो यहाँ पे डाल के बैठते हैं और कुछ बातें करने लगते हैं। तो ये यहाँ पे ही था। तो अभी हम टमाटर पप्पू के लिए कुछ लहसुन की कलियाँ और थोड़ा जीरा लिया है और इसे हम अच्छे से कूट लेंगे। तो टमाटर पप्पू बनाने के लिए ये ज़रूरी होता है लहसुन की कलियाँ। अभी हमारा दाल जो है वो अच्छे से गल गया है। इस दाल को हम अभी ऐसे कर लेंगे और जितना पानी चाहिए उतना पानी हम डालेंगे। ज़्यादा मतलब स्मूथ बनाने की ज़रूरत नहीं होती है, मतलब दाल जैसा ही होना चाहिए इसके लिए। फिर इसमें मैं जो इमली भिगो कर रखा था वो इमली का रस इसमें डाल दूँगी और नमक भी स्वाद के अनुसार। इस दाल को हम थोड़ी देर ऐसे ही पकने देंगे और बाजू में मैंने एक पैन लिया है, इसमें हम अभी चौक लगा देंगे। इसके लिए मैंने बताया था ना आवालू जीलकर्रा और इसमें मैंने डाला है दो लाल मिर्च। लाल मिर्च को हम इंडो मिर्ची कहते हैं और इसी में हम डाल सकते हैं कड़ी पत्ती, लेकिन कड़ी पत्ती नहीं था इसीलिए मैंने नहीं डाला है, लेकिन कड़ी पत्ता डालना ही डालना होता है। और इसमें जो हमने लहसुन की कलियाँ और जीरा कूट लिया था वो भी हम इसमें डालेंगे। फिर इसको मैंने दाल में डाल दिया है। इसे हम दो तीन मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, फिर बाद में गैस स्टव हम ऑफ़ कर देंगे। तो ऐसा बना है हमारा टमाटर पप्पू। तो कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और मैं बहुत दिनों से आपसे ये शेयर करने वाली थी, लेकिन बहुत दिन हो गए हैं। तो ये है ट्रियो के थ्री टेन एम एल का ग्लास कंटेनर्स। तो ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया, तो मैंने कुछ दिन पहले इन्हें ऑर्डर किया था। लेकिन इसमें से ना एक जो है वो।
टूट के आया था, लेकिन ये इन्हें देख के मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। तो तो फिर से मैंने इन्हें रिप्लेस कर दिया तो दूसरी बार ये आया है इस तरह से। अच्छा है, इसका क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छा है और हमारे किचन में जो स्पाइसेस होते हैं वो हम अच्छी तरह से इनमें रख सकते हैं। तो इनका एक्चुअल प्राइस है टू टू सिक्स और शिपिंग चार्जेस है फोर्टी रुपीज़। तो कुल मिला के टू सिक्सटी सिक्स में मुझे आए हैं ये तीन ग्लास कंटेनर्स। तो मैं सोच रही हूँ और भी मैं ऑर्डर करूँ तो इसमें अच्छे से हमें जितने भी जो कम क्वांटिटी में हम जो रख सकते हैं किचन में वो रख सकते हैं। इस तरह से धीरे धीरे मैं बड़े वाले ग्लास कंटेनर्स भी लेने के लिए सोच रही हूँ, जैसे आधा किलो और किलो का हम रख सके। एक ही साथ लेना तो नहीं होता है तो मैं एक के बाद एक लेने वाली हूँ। तो ये glassjars कैसे लगे हैं और अच्छे glassjars हो तो मुझे कमेंट में बताइएगा। तो मेरे किचन में जितने भी प्लास्टिक का है वो मैं धीरे धीरे करके निकाल के ये ग्लास जार का ही मैं इस्तेमाल करने के लिए सोच रही हूँ। अभी फ़िलहाल मैं एक में राई डाला है और एक में जीरा डाला है और एक इसमें मैंने मेथी के दाने डाले हैं। फ़िलहाल ही मैं ये डाल रही हूँ, बाद में सोचूँगी इसमें क्या रखना है। तो और भी लेने के लिए सोच रही हूँ ये थ्री टेन एम एल का ग्लास कंटेनर्स। तो अभी मैं आप सभी को एक बात बताने वाली हूँ, तो इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाने वाली थी, लेकिन अभी टाइम नहीं है तो अभी इसी व्लॉग में मैं शेयर कर रही हूँ। तो हिंदी में मेरा एक सीरियल था, बहुत ज़्यादा फेवरेट था, वो था दिया और बाती हम। स्टार प्लस में रात को नौ बजे आता था ना, तो वो सीरियल मैं देखती थी। तो वही सीरियल अभी तेलुगु वर्जन में भी आ रहा है, वो भी स्टार माँ में रात को नौ बजे, मतलब कल से चालू हो रहा है, ट्वेंटी सेकेंड मार्च से, मतलब कल से चालू हो रहा है। तो अगर किसी को इंटरेस्ट है देखने में तो आप देख सकते हैं। तो इसीलिए मैं इसी व्लॉग में इसे मैं आप सभी को शेयर कर रही हूँ। किसी को भी तेलुगु सीखना है तो ये एक अच्छा मौका है तेलुगु सीखने के लिए, और अपना फेवरेट सीरियल भी देखने का भी एक मौका मिल जाएगा। तो मैं आशा करती हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन आप सभी को अच्छा लगेगा। तो अब ये व्लॉग यहीं पे मैं एंड करती।